बस दिख जाए उसकी एक जलक हिंद महासागर में मन चला चीन खेल रहा लुका छुपी का खेल पूरी लद्दाक में एलेसी पर तनाव के बीच हिंद महासागर में चीन लुका छुपी का खेल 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 रहा है अगले हफते भारत लंबी दूरी की बलिस्टिक मिसाइल के टेस्ट की योजना बना रहा है लेकिन उससे पहले हिंद महाशागर शेत्र में चीन के एक और जासुसी जहाज ने एंट्री की है ये वही जहाज हैं जिसने अगस्त में स्री लंका के हमबन टोटा बंदरगा पर डेर डाला था जिसके बाद नई दिल्ली और कोलंबों के बीच पूठ मीतिक विवाद भी हुआ था चीन के जासुसी जहाज यूआन वैंग फाइब ने सुनवार सुबह इंडोनेशिया के सुनदा जलर मरू मध्धिक के जरिये हिंद महासागर में दस्तक दी सतर्क भारत ने उसे तत्काल ट्रेक कर लिया रक्षा मंतराले से जुड़े सुतरों ने हमारे सैयोगी अखवार टाइमस आफ इंडिया को बताया कि उसके बाद से ही भारत चीन के इस रिशर्च और स्पेस ट्रेकिंग जहाज की हर हलचल पर करीबी नजर रखे हुए हैं 20,000 टन वजनी युवान वेंग 5 जासुसी उपकरणों से लेस है उस पर विशाल एंटीना, एडवान सेंसिज और इलेक्ट्रोनी उपकरण लगे हुए हैं जिस पर करीब 400 क्रू मेंबर तैनात हैं खास बात यह है कि चीन केस जासुसी विमान नहिंद महा सागर में तब दस्तक दी है जब कुछी दिन पहले भारत ने प्रस्तावित मिसाइल परिक्षन को लेकर नोटम नोटिस टू एयरमेन जारी किया था उसकी तहित बंगाल की खाड़ी के उपर 15-16 दिशंबर को मिसाइल टेस्ट की वज़े से नो फ्लाई जोन की तयाज जानकारी दी थी फुतों ने बताया कि उस दोरान भारत अपनी सबसे घातक मिसाइल अगनी 5 का परिक्षन करने वाला है ये 5000 किलोमीटर की ज़्यादा दूरी टे कर मार सकती है अगनी 5 को ट्राई सर्विस स्ट्रेटेजिक पोर्सिस कमांड एस एफ सी में सामिल किये जाने के प्रकडिया चल रही है तीनो चरणों वाले अगनी 5 का पहला यूजर ट्रायल अक्टुबद 2021 में किया गया था ये मिसायल चीन के सिदूर उत्तर तक टार्गेट को नेस्त नाबूत करने में शक्षम है चीन का जासुसी जहाद नियमी तोर पर हिंद महासागर में मंडरा रहा है भारत के लिए सबसे बड़ी चिंता की बात ये है कि चीन भविस्थ में सीलंका के हमबन टोटा बंदरगा का इस्तेमाल अपनी पन डुबियों और युद्ध पोतों के लिए नेवी बेस के तोर प कर सकता है